श्री हनुमान चालीसा श्री गुरु चरन सरोज रज, निजमन मुकुर सुधार, बर्नव रगुबर भिमल जसु, चोदायकु फलचार, बुद्धी हीन तन जान के, सुमिरो पवन कुमार, बल बुद्धी विद्या देहु मुहे, हरहु कलेस विकार जै हनुमान ज्यान गुन सागर, जै कपीस तिहु लोक उजागर, राम दूत, अतु लित बल धामा, अंजनि पुत्र पवन सुत नामा, महा बीर बिक्रम बजरंगी, कुमति निवार, सुमति के संगी, कंचन बरन बिराज सुवेसा, कानन कुंडल कुंचत केसा, हात बज्र ओ धजा बिराजे, कान्धे मोज जनेव साजे, संकर सुवन केसरी नंदन, तेज प्रताप महा जगवंदन, विद्यावान गुनी अति चातुर राम काज कर बैको आतुर, प्रभुचरित्र सुन बैको रसिया, राम लखन सी तामन बसिया, सूक्ष्म रूप धर सिय दिखावा विकट रूप धरी लंक जरावा, भीम रूप धरी असुर संहारे, राम चंदर के काज सवारे, लाय सजीवन लखन जियाए, श्री रगवीर हरशी उरलाए, रगपति कीनी बहुत बढ़ाई, तुम मम प्रिय भरतही संभाई, सास बदन तुम रोज सिगावे, अस कही श्री पति कंठ लगावे, संका दिक ब्रह्मादी मुनीसा, नारद सारद सहित अहीसा, जम कुवेर दिक पाल जहांते, कभी कोविद कही सकी कहांते, तुम उपकार सुक्रीवही कीना, राम मिलाए, राजपद दीना, लंके स्वर्भै सब जग जाना, जुग सहस्र जो जन परभान लील्यों ताहि मधुर भल जानू, प्रभु मुद्र का मेली मुखमाही जलदी लांग गए अच्रच नाही, दुर्गम काज जगत के जेते, सुगम अनुग्रह तुम्रे तेते, राम दुवारे तुम रखवारे, होतन आज्या बिनुपैसारे, सबसुक लहें तुम्हारी स सरना तुम रक्षक काहू को डरना, आपन तेज समारो आपे, तीनों लोक हांक तेकापे, भूत पिसाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे, नासे रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर, हनुवत वीरा, संकट ते हनुमान छोड़ावे, मनक्रम वचन ध्यान जो लावे, सब पर राम तपस्वी राजा, तिनके काज सकल तुम साजा, और मनोरत जो कोई लावे, सोई अमित जीवन फलपावे, चारों जुग पर ताप तुमारा, है पर सिद्ध जगत उजियारा, सादु संत के तुम रखवारे, असुर निकंदन राम दुलारे, अश्ट स सिद्ध नौ निदिके दाता, अस्बर दीन जान की माता, राम रसायन तुम्रे पासा, सधा रहो रखवपति के दासा, तुम्रे भजन राम को पावे, जनम जनम के दुख विसरावे, अंत काल रगवर पुर जाई, जहां जनम हरिभक्त कहाई, और देवता चित्त न धरे, ह जो सत बार पाठ कर कोई छूट ही बंद महासुख होई, जो या पड़े हनमान चाली सा होई सिद्ध साखी गौरी सा, तुलिसी दास सदा हरिचेरा की जैनात हिर्दे महाडेरा, पवन तने संकठ हरन, मंगल मूरत रूप, राम लखन सीता सहित, हिर्दे बसव सुर्भू। इस धर्ती पर स्थित रह सकते हैं। ऐसा हुआ कि औरंग जेव को उन्हें छोड़ना पड़ा। हनमान चाली सा में चालिस छंद हैं, जिनके कारण इसको चाली सा कहा जाता है। इस चाली सा को पढ़ते रहने से व्यक्ति के मन में साहस, आत्म विश्वास और पराक्रम का संचार होता है। और इस कारण से ही वह संसार पर विजय प्राप्त कर लेता है। ओम श्री हनुमते नमां।